Hello friends, I am Bhani ram dall. Welcome in online agriculture e platform. Student, मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं बड़ा ही शानदार सेशन जिसमें हम बात करेंगे भारत में फसलों के पहले संकर किस्में यानी first crop hybrid in India. और आपको पता है कई बार सीधा सीधा एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं पियल मिल्ट्स की पहले हाइब्रिड की, यानी बाजरा की पहली संकर किस्म की। तो बाजरा की जो पहली संकर किस्म है वो है एच बी वन, और एच बी वन है वो किसका क्रॉस है? टिप twenty three A into bill three B का क्रॉस है। इन दोनों के क्रॉस से एच बी वन यानी हाइब्रिड बाजरा वन विकसित की गई है। और ये वैरायटी जो विकसित की गई है P A U Punjab agriculture university Ludhiana से विकसित की गई है। और कौन से सन में विकसित की गई है? नाइनटीन सिक्सटी फाइव के अंदर विकसित की गई है। नेक्स्ट अपने चलते हैं, अगला जो, अ, हाइब्रिड है वो है पुस्सा, सॉरी बासमती राइस। जो बासमती राइस होता है उसका जो पहला हाइब्रिड है वो है पुस्सा राइस हाइब्रिड टेन, जिसको हम पी आर एच टेन भी बोलते हैं। ये भारत का ही पहला हाइब्रिड नहीं, पूरे विश्व का भी पहला हाइब्रिड है। बासमती धान यानी बासमती राइस की जो पहली हाइब्रिड वैरायटी है वो है पुस्सा राइस हाइब्रिड दस, जिसको हम क्या बोलते हैं? पी आर एच दस बोलते हैं। अब आप ये तो समझ गए होंगे कि ये कहाँ से डेवलप की गई है, कहाँ से विकसित की गई है। जब पुस्सा लगा हुआ है तो समझ गए होंगे ये I R I Indian agriculture research institute से विकसित की गई है। ये भारत का ही पहला हाइब्रिड नहीं है, पूरे विश्व का ही पहला हाइब्रिड है, जिसको हम शॉर्ट में पी आर एच दस और पूरा नाम पुस्सा राइस हाइब्रिड दस है। नेक्स्ट अगली क्रॉप के लिए हाइब्रिड की बात करें, नेक्स्ट है कॉटन, कपास। देखो कपास का जो पहला हाइब्रिड है, कपास की पहली संकर किस्म जो है वो है हाइब्रिड फोर, जिसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं? एच फोर बोलते हैं। कपास की पहली हाइब्रिड कौन सी है? पहली जो हाइब्रिड है वो है हाइब्रिड फोर, एच फोर जिसको बोला जाता है। और इसका क्रॉस है गुजरात 67 इंटू अमेरिकन नेक्टेरी लेस। तो गुजरात 67 का क्रॉस किसके साथ करवाया? अमेरिकन नेक्टेरी लेस के साथ क्रॉस करवाने से एच फोर विकसित किया था। और ये काम किया था चंद्रकांत टी पटेल ने, कौन से सन में? उन्नीस सौ सत्तर के अंदर, यानी जिसको हम क्या बोलते हैं शॉर्ट में सीटी पटेल। यानी जो कपास है उसका जो फर्स्ट हाइब्रिड है, पहली जो संकर किस्म है वो सीटी पटेल ने विकसित की थी। सीटी पटेल है ना, ये गुजरात के थे, पूरा नाम इनका चंद्रकांत टी पटेल है। नाइनटीन सेवेंटी के अंदर इन्होंने गुजरात सिक्सटी सेवन का क्रॉस अमेरिकन नेक्टेरी लेस के साथ करवा के एच फोर यानी हाइब्रिड फोर कॉटन की पहली संकर किस्म विकसित की थी। और ये भारत की ही पहली संकर किस्म नहीं, विश्व की भी पहली कॉटन की संकर किस्म है। और इसलिए जो सिटी पटेल है उनको फादर ऑफ हाइब्रिड कॉटन कहा जाता है, यानी संकर कपास के जनक जो है वो सिटी पटेल को कहा जाता है। संकर कपास के जनक है वो सिटी पटेल को कहा जाता है। ये जो क्रॉस था ये जनरली कैसा था?
इंट्रा स्पेसिफिक क्रॉस था, यानी आ, अपने बात करें एक ही जाति की दो किस्मों के बीच क्रॉस था, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंट्रा स्पेसिफिक क्रॉस बोल देते हैं। इंट्रा स्पेसिफिक क्रॉस था। लेकिन पहली अगर आपसे पूछ ले इंटर स्पेसिफिक क्रॉस, यानी अंतराजातीय संकरण वाली पहली अगर आपसे कोई वैरायटी पूछ ले तो वो वरलक्ष्मी है। अगर दो अलग अलग जातियों के बीच में क्रॉस करवा के पहली संकर किस्म पूछी जाए तो वो वरलक्ष्मी है। यानी इंटर स्पेसिफिक क्रॉस आपसे पूछ लिया जाए, अंतराजातीय संकर पूछ लिया जाए तो फिर कौन सा होगा, वरलक्ष्मी। और ये कैसा है, अंत जातीय संकरण है, यानी दो अलग अलग किस्मों में, एक ही जाति की दो अलग अलग किस्मों में क्रॉस करवा के तैयार की गई है। तो आपसे पूछे इंट्रा स्पेसिफिक हाइब्रिड पहला तो एच फोर है, और आपसे पूछ ले इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिड तो इंटर स्पेसिफिक जो हाइब्रिड है यानी अंतराजातीय दो अलग अलग जातियों का क्रॉस करवा के जो संकरण सो हाइब्रिड विकसित किया है, संकर वैरायटी विकसित की गई है, वो वरलक्ष्मी है। यहां पे ये चीज में ध्यान देनी है। आजकल जो एग्जाम्स है उनके अंदर इसी तरह से थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जाता है। कपास की पहली संकर किस्म बोलोगे एच फोर, आपसे पूछ ले कपास की पहली अंतर्जातीय संकरण फसल कौन सी है, यानी इंट्रा स्पेसिफिक क्रॉस कौन सा है, तब भी आप बोलोगे एच फोर। लेकिन आपसे पूछ ले कपास का पहला इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिड कौन सा है, यानी पहला अंतराजातीय संकरण कौन सा है, तब आप कौन सा बोलोगे, वरलक्ष्मी। जो मैंने दो बातें बताई हैं उनमें आपको डिफरेंस पता लग गया होगा। नेक्स्ट अपने अगले संकर किस्म की बात करें तो अगली जो संकर किस्म है वो है धान की। देखो राइस या धान, हमने बासमती धान की तो पी आर एच दस बात कर ली है, लेकिन जो साधारण धान है उसकी जो पहली संकर किस्म है वो कौन सी है, राइस यानी धान की पहली संकर संकर किस्म कौन सी है, सी ओ आर एच वन है। ये तमिलनाडु की भी पहली संकर किस्म है और भारत की भी पहली संकर किस्म मानी जाती है। इसको कब विकसित किया गया था, उन्नीस सौ चौरानवे में, नाइनटीन नाइंटी फोर के अंदर विकसित किया गया था। अब देखो कई बार क्या होता है, एक वेराइटी है जो करजात रिसर्च स्टेशन से डेवलप की गई थी, के आर एच वन। के आर एच वन इससे पहले विकसित की गई है, इसे भी राइस का फर्स्ट हाइब्रिड माना जाता है, लेकिन इसमें एरोमा थी तो इसको बाद में बासमती धान की कैटेगरी में डाल दिया गया। इसलिए राइस की यानी धान की पहली संकर किस्म फिर कौन सी मानते हैं अपने, कोरच वन। साधारण धान की पहली जो संकर किस्म है वो सी ओ आर एच वन है, जो कहां से विकसित की गई है, तमिलनाडु। और कौन से सन में विकसित की गई है, उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर विकसित की गई है, नाइनटीन नाइंटी फोर के अंदर विकसित की गई है। तो ये धान की अगर आपसे पूछ ले सीधा धान राइस की फर्स्ट हाइब्रिड कौन सी है तो आप बोलोगे सी ओ आर एच वन। और अगर आपसे पूछ ले कि बासमती धान की पहली संकर किस्म कौन सी है तो आप कौन सी बताओगे, पी आर एच दस बताओगे। ठीक है, यहां पे क्लियर है। नेक्स्ट अपने चलते हैं अगली स्लाइड पे, और अगले फर्स्ट हाइब्रिड में अगर बात करें तो हम बात करते हैं आम की।
देखो, आम की जो पहली संकर किस्म है वो है प्रभा संकर। ये प्रभा संकर कब विकसित की गई थी? 1946 के अंदर विकसित की गई थी। आम की पहली जो संकर किस्म है वो प्रभा संकर, और कब विकसित की गई थी? 1946 के अंदर विकसित की गई थी। और वहीं पे मैं बात करूं कि आईआरआई ने पहली संकर किस्म कौन सी विकसित की थी, तो आईआरआई ने तो मल्लिका विकसित की थी, जो कौन से सन में की थी? 1971 में की थी। बट पूरे आम के अंदर जो भारत में पहली संकर किस्म है वो कौन सी है? प्रभा संकर है। और कौन से सन में विकसित की गई है? उन्नीस सौ छियालीस, नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर विकसित की गई है। नेक्स्ट अपने अगले फर्स्ट हाइब्रिड पे चलते हैं। तो अगले फर्स्ट हाइब्रिड की बात करें तो अगला फर्स्ट हाइब्रिड है सोरगम का, यानी ज्वार का। ज्वार की पहली संकर किस्म अच्छी तरह जानते हो सी एस एच वन है। कौन से सन में विकसित की गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर विकसित की गई थी। ज्वार की पहली संकर किस्म सी एस एच वन कब विकसित की गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में। और ये किसने विकसित की थी? ये है नीलामरजू गंगा प्रसादा रॉय। जो नीलामरजू गंगा प्रसाद रॉय है, इन्होंने ये किस्म विकसित की थी। इसके साथ साथ इन्होंने सी एस एच फाइव भी विकसित की थी और सी एस एच नाइन भी विकसित की थी। और संकर ज्वार के जनक या फिर फादर ऑफ हाइब्रिड सोरगम किसे कहा जाता है? प्रसाद रॉय को ही कहा जाता है। प्रसाद रॉय को संकर ज्वार के जनक या फिर हाइब्रिड सोरगम के फादर कहा जाता है। क्लियर है? तो फर्स्ट वैरायटी कौन सी है इसकी सोरगम की हाइब्रिड? सी एस एच वन है, वो फर्स्ट हाइब्रिड है। नेक्स्ट चलें अगले क्वेश्चन पे। अगला जो आप सॉरी अगला क्वेश्चन क्या, अगली स्लाइड पे। और अगली जो हाइब्रिड है वो है पीजन पी। पीजन पी बोले तो अरहर, जिसको हम रेड ग्राम यानी लाल चला के लाल चना के नाम से भी जानते हैं, तुअर के नाम से भी जानते हैं। तो तुअर की जो पहली संकर किस्म है यानी अरहर की जो पहली संकर किस्म है वो है आई सी पी एच एट। कौन सी है? आई सी पी एच एट अरहर की पहली संकर किस्म है। और ये किसके क्रॉस से तैयार की गई थी? प्रभात और आई सी पी एल एक सौ इकसठ के क्रॉस से। प्रभात और आई सी पी एल एक सौ इकसठ के क्रॉस से तैयार की गई थी। और ये जॉइंटली किसके द्वारा रिलीज की गई है? एक तो इक्रीसेट और दूसरा आई सी आर। और कब विकसित की गई है? उन्नीस सौ इक्यानवे में विकसित की गई है। इक्रीसेट और आईसीआर के कोलाबरेटिव एफर्ट से ये वैरायटी तैयार की गई। कौन से सन में? उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर। इक्रीसेट तो आप जानते ही हो, भारत में कृषि का पहला अंतर्राष्ट्रीय संस्थान था, International Crop Research Institute for sub semi arid tropics, International Crop Research Institute for semi arid tropics कहां पर है ये? हैदराबाद के अंदर है। और ये पहला अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है। इसका और आईसीआर के दोनों के कोलाबरेशन से उन्नीस सौ इक्यानवे में अरहर की पहली संकर किस्म आई सी पी एच आठ विकसित की गई थी, जिसका क्रॉस है प्रभात इंटू आई सी पी एल एक सौ इकसठ। नेक्स्ट चलते हैं अगले हाइब्रिड की बात करें तो अगला हाइब्रिड हमने यहां लिया है इंडियन मस्टर्ड से, है ना। इंडियन मस्टर्ड है, उसको हम वेजिटेबल मस्टर्ड भी कहते हैं।
इंडियन मस्टर्ड है उसको हम वेजिटेबल मस्टर्ड भी कहा जाता है, ठीक है। तो इंडियन मस्टर्ड की अगर हम बात करें तो इसका बॉटनिकल नेम होता है ब्रेसिका जुन्सिया। मैंने यहाँ बॉटनिकल नेम इसलिए दिया है क्योंकि बहुत तरह की मस्टर्ड है, इसको भूरी सरसों के नाम से भी जाना जाता है, तो कई तरह की सरसों, आप कंफ्यूज ना हो जाए। ब्रेसिका जुन्सिया या भारतीय सरसों का पहला जो हाइब्रिड है वो कौन सा है? N R C H B पांच सौ छह, N R C H B पांच सौ छह। और कब विकसित किया था ये? 2009 के अंदर किया था। एन आर सी एच बी पांच सौ छह ये सरसों का, भारतीय सरसों का पहला हाइब्रिड है जो D R M R Bharatpur, पूरा नाम नहीं लिखा, भरतपुर राजस्थान से विकसित की गई है। डी आर एम आर क्या था? पहले तो एन आर सी था, national research centre for rapeseed mustard था, फिर इसका अपग्रेडेशन हुआ, अब ये क्या है? Directed rapeseed mustard research के नाम से जाना जाता है, directed rapeseed mustard research के नाम से जाना जाता है। ये सेवर भरतपुर राजस्थान के अंदर है। पूरा नाम क्या होगा इसका? Directed rapeseed mustard research, Sewar Bharatpur Rajasthan के अंदर है। और यहां पर 2009 में सरसों की, भारतीय सरसों का पहला हाइब्रिड विकसित किया गया। कौन सा? एन आर सी एच बी पांच सौ छह, ये सरसों का पहला हाइब्रिड था। नेक्स्ट अपने बात करें अगले हाइब्रिड की, और अगला हाइब्रिड है अपना सनफ्लावर का। किसका है? सनफ्लावर। सनफ्लावर बोले तो सूरजमुखी, सनफ्लावर बोले तो सूरजमुखी। देखो सूरजमुखी का जो पहला हाइब्रिड था, पहला संकर था, वो साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी के द्वारा डेवलप किया गया था। साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी है ना, तो साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी यूज करते हुए पहला संकर विकसित किया गया था। और सूरजमुखी के पहले संकर किस्म का नाम क्या है? बी एस एच वन। अगर फुल फॉर्म की बात करें तो बेंगलोर सनफ्लावर हाइब्रिड नंबर वन भी बोला जाता है, बेंगलोर सनफ्लावर हाइब्रिड नंबर वन भी बोला जाता है, बी एस एच वन जिसको बोलते हैं। और ये डेवलप किया था all India coordinate research project जो चल रहा था ऑयल सीड क्रॉप के लिए, और उसके तहत ये कहां डेवलप किया गया? बेंगलुरु के अंदर डेवलप किया गया था और 1980 के अंदर डेवलप किया गया था, 1980 में विकसित किया गया था। तो सनफ्लावर यानी सूरजमुखी का जो पहला हाइब्रिड है वो कौन सा है? बी एस एच वन है। कौन सा है? बी एस एच वन है। नेक्स्ट अपने चलें, अगला है फर्स्ट हाइब्रिड ऑफ मेज, मक्का का पहला संकर। सभी लोग जानते होंगे कौन सा है? गंगा वन। मक्का का पहला हाइब्रिड है गंगा वन, और ये भी all India coordinate research project on maize programme के दौरान डेवलप किया गया है। यानी अखिल भारतीय समन्वित जो परियोजनाएं चलती है उसमें मक्का की परियोजना सबसे पहले चली थी भारत में। कब चली थी?
उन्नीस सौ सत्तावन में। भारत में पहला AICRP कब था? All India coordinate research project जो है पहला कब स्टार्ट किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। और किसका स्टार्ट किया गया था? मक्का का। और उसने बहुत सारी वेराइटियां डेवलप की थी, जिसमें से फर्स्ट हाइब्रिड कौन सा है? गंगा वन है। तो मक्का का फर्स्ट हाइब्रिड कौन सा है? गंगा वन है। और ये कौन से सन में डेवलप किया गया था? 1961 के अंदर, 1961 के अंदर डेवलप किया गया था। नेक्स्ट अगले हाइब्रिड की तरफ चलें तो अगला जो हाइब्रिड है ये है जी गन्ना का। और गन्ना का जो पहला हाइब्रिड है, शुगर केन का जो फर्स्ट हाइब्रिड है वो कौन सा है? CO 205। कौन सा है? CO 205। ये sugar cane breeding institute SBI sugar cane breeding institute Coimbatore Tamil Nadu से विकसित किया गया। आपको पता हो तो आ, जो शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट है वो कब स्टैब्लिश किया गया था? 1912 में। यानी शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट है वो कब बना था? 1912 के अंदर बना था। और इस, इसी संस्थान के अंदर सेकेरम ऑप्सिनेरम और सेकेरम स्पेंटोनियम के क्रॉस से गन्ने का पहला हाइब्रिड CO 205 विकसित किया था। कौन से सन में किया गया था? 1918 में विकसित किया था। गन्ने का पहला हाइब्रिड है CO 205। क्रॉस किसका था? सेकेरम ऑप्सिनेरम और सेकेरम स्पॉन्टेनियम का क्रॉस था। और ये क्रॉस कहां करवाया गया, किस संस्थान ने करवाया था? Sugar cane breeding institute Coimbatore Tamil Nadu ने। और कौन से सन में करवाया था? 1918 के अंदर करवाया गया था। और इसने क्या है, गन्ने की थोड़ा काया पलट किया और गन्ने का उत्पादन बहुत अच्छा होने लगा। नेक्स्ट अपने बात करें, आ, अगला जो हाइब्रिड है यहां पे वो है कुसुम का, से फ्लावर का। अगला जो हाइब्रिड है वो किसका है? कुसुम यानी से फ्लावर का है। तो से फ्लावर का जो आ, पहला हाइब्रिड है वो कौन सा है? DSH एक सौ पिचासी। कौन सा है? DSH एक सौ पिचासी कुसुम का पहला संकर है और ये डेवलप किया गया है Indian Institute of Oil Seed Research, Indian Institute of Oil Seed Research. और आपको ही पता है ये कहां पे है? हैदराबाद तेलंगाना के अंदर है। Indian Institute of Oil Seed Research ने कुसुम यानी से फ्लावर का पहला हाइब्रिड DSH एक सौ पिचासी विकसित किया था और इसके अंदर साइटोप्लाज्मिक जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी को यूज किया गया था। साइटोप्लाज्मिक जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी को यूज किया गया था। नेक्स्ट अपने चलें अगला वेजिटेबल के अंदर, सब्जियों के अंदर जो पहला हाइब्रिड था यानी वेजिटेबल सारी सब्जियों के अंदर जो पहला हाइब्रिड था वो था पुस्सा मेघदूत था। कौन से सन में विकसित किया गया था? 1972 के अंदर। और किसका था ये? बोटल गार्ड यानी लौकी का। देखो सब्जियों के अंदर पहली संकर किस्म लौकी के अंदर विकसित हुई थी 1972 में और इस किस्म का नाम क्या था? पुस्सा मेघदूत। और विकसित किसने की थी? IRI ने, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने ये विकसित की थी। सब्जियों का पहला हाइब्रिड है जो कौन सा है? पुस्सा मेघदूत। नेक्स्ट अपने बात करें, अगला देखते हैं फर्स्ट हाइब्रिड।
टमाटर, टोमेटो का जो फर्स्ट हाइब्रिड है वो कौन सा है? कर्नाटका। ये कौन से सन में विकसित किया गया था? 1974 में। सब्जियों में पहला हाइब्रिड तो पुस्सा मेघदूत था, किसका था? लौकी का। और सब्जियों का दूसरा हाइब्रिड भी कौन सा है? कर्नाटका है। दूसरा हाइब्रिड कौन सा है? कर्नाटका है। जो टमाटर का है वो कौन से सन में विकसित किया गया था? 1974 में। पहला पुस्सा मेघदूत, दूसरा पुस्सा मेघदूत किसका है? लो-, लौकी का है। सब्जियों में पहला हाइब्रिड लौकी के अंदर पुस्सा मेघदूत डेवलप किया गया है। और सब्जियों के अंदर दूसरा जो हाइब्रिड है वो टमाटर के अंदर कर्नाटका विकसित किया गया है। कौन से सन में? 1974 में। वहीं कैप्सिकम की बात करें, मिर्च की बात करें तो मिर्च का जो पहला हाइब्रिड है वो कौन सा है? भारत। मिर्च का जो पहला हाइब्रिड है वो कौन सा है? भारत। और सब्जियों में ये तीसरा हाइब्रिड है, सब्जियों में ये तीसरा हाइब्रिड है। अच्छे से याद रखना है आपको ये। नेक्स्ट है केस्टर, अरंडी। अरंडी के अंदर केस्टर, अरंडी, अरंडी के अंदर जो पहली संकर किस्म है वो कब विकसित की गई थी? 1968 में विकसित की गई थी। कहां पे विकसित की गई? गुजरात में। और इसका नाम क्या था वेराइटी का? जी सी एच थ्री था। केस्टर अरंडी की पहली संकर किस्म जी सी एच थ्री है, जिसका पूरा नाम गुजरात केस्टर हाइब्रिड है। पूरा नाम क्या है? गुजरात केस्टर हाइब्रिड है। और इसका क्रॉस क्या था? टी एस पी दस आर इंटू जे आई पंद्रह, इनके क्रॉस से तैयार किया गया है। टी एस पी दस आर इंटू जे आई पंद्रह के क्रॉस से केस्टर अरंडी का पहला संकर किस्म जी सी एच थ्री विकसित किया गया था। जी सी एच थ्री का पूरा नाम गुजरात केस्टर हाइब्रिड है। और इसको कौन से सन में विकसित किया गया था? 1968 में विकसित किया गया था, 1968 में डेवलप किया गया था। नेक्स्ट अपने बात करते हैं तंबाकू। तंबाकू का जो पहला हाइब्रिड है वो बीड़ी तंबाकू में विकसित किया गया था और जिसका नाम है जी टी एच वन। तंबाकू का पहला संकर या पहला जो हाइब्रिड है वो जी टी एच वन है। कौन सा है? जी टी एच वन है। और ये बीड़ी तंबाकू के अंदर सबसे पहले विकसित किया गया था। नेक्स्ट अपने बात करें ग्राउंडनट, मूंगफली। मूंगफली के अंदर जो पहला हाइब्रिड डेवलप किया गया है वो सी पांच सौ एक डेवलप किया गया है। कौन सा डेवलप किया गया है? सी पांच सौ एक। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है जिनके अंदर फर्स्ट हाइब्रिड पूछा जाता है वो मैंने आपको एक लेक्चर में एक साथ बता दिया है। अब क्रॉप वाइज आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेक्चर है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो शेयरिंग के अंदर कंजूसी नहीं करनी चाहिए, आपको ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करना चाहिए ताकि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक रीच कर पाएं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you.